के लिए हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। साथ ही नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन दबाना ना भूलें। देश में कोरोना का खतरा बढ़ता ही जा रहा है। देश में कोविड 19 से संक्रमित मरीजों की संख्या 2000 से ज़्यादा हो गई है। साथ ही मरने वालों की संख्या 60 के पार पहुंच गई है। बहरहाल इसी बीच बता दें कि प्रदेश की राजधानी जयपुर के रामगंज में एक बार फिर बुधवार को कोरोना विस्फोट हुआ है। जानकारी के अनुसार बुधवार को रामगंज में एक दिन में तेरह नए पॉजिटिव केस सामने आए हैं। जैसे ही खबर फैली, पूरे क्षेत्र में हड़कंप मच गया। इन सभी मरीजों को आरयूएचएस और निम्स अस्पताल में रखा गया है। साथ ही अब प्रदेश में पॉजिटिव मरीजों की संख्या 115 के पार पहुंच गई है। वहीं रामगंज क्षेत्र प्रदेश में कोरोना वायरस के प्रकोप का सबसे संवेदनशील क्षेत्र बन गया है। प्रदेश में कोरोना के बढ़ते मामलों में जयपुर ने भीलवाड़ा को पीछे छोड़ दिया है। गौरतलब है कि रामगंज में एक संक्रमित व्यक्ति से क्षेत्र के कई लोगों में संक्रमण फैल चुका है। बहरहाल बता दें कि जैसे ही रामगंज में कोरोना के नए मामले सामने आए, वैसे ही पूरे प्रशासन और पुलिस ने पूरे क्षेत्र को सील कर दिया। साथ ही स्थिति को खतरनाक बताते हुए प्रशासन ने लोगों से घरों से बाहर नहीं निकलने की अपील की है और कहा है कि आप लोग सख्ती से इस अपील का पालन करें, नहीं तो आने वाला समय बहुत खतरनाक हो सकता है। इसके अलावा स्वास्थ्य विभाग ने क्षेत्र में स्क्रीनिंग का काम भी तेज कर दिया है। वहीं चार दीवारी सील करने के बाद अब सिर्फ आवश्यक सेवा से जुड़े लोग व वाहन ही आ जा सकेंगे। साथ ही जो भी व्यक्ति जरूरी सेवाओं में लगे हैं, उनके लिए प्रशासन ने पास जारी कर दिए हैं। इसी के साथ जानकारी मिल रही है कि दिल्ली के निजामुद्दीन में तबलीगी जमात से प्रदेश में लौटे 11 लोगों की पॉजिटिव रिपोर्ट आई है। लेटेस्ट अपडेट्स के लिए हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। साथ ही नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन दबाना ना भूलें।